Bihar के सीएम Nitish Kumar, Lalu यादव और Rahul Gandhi की तिगड़ी ने पीएम Modi को बुरी तरह से फंसा दिया है। Bihar की सियासत से इंडिया गठबंधन ने ऐसा दाव चला है कि जिससे बीजेपी बेदम हो गई है। 2024 चुनाव से पहले Bihar में जाति जनगणना के आंकड़े के खुलासे से बीजेपी पूरी तरह से इंडिया गठबंधन के जाल में फंस चुकी है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट।
Bihar के सीएम Nitish Kumar के एक सियासी दांव ने दिल्ली तक के सियासी तापमान को गर्मा दिया है। राजनीतिक गलियारों में आज सिर्फ Bihar के जातीय जनगणना के आंकड़ों की चर्चा हो रही है। इन आंकड़ों ने बीजेपी के 2024 के गणित को पूरी तरह से बिगाड़ दिया है। जातीय जनगणना के आंकड़े जारी कर Bihar ऐसा करने वाला पहला राज्य बन गया है। जातीय जनगणना के आंकड़ों में अत्यंत पिछड़ा वर्ग 36 फीसदी, अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी 27 फीसदी। ताजा जनगणना के अनुसार Bihar में अब करीब बयासी फीसदी हिंदू और सत्रह दशमलव सात प्रतिशत मुसलमान हैं। अभी Bihar में हिंदुओं की संख्या दस करोड़ इकहत्तर लाख बानवे हजार नौ सौ अट्ठावन है। वहीं मुस्लिम जनसंख्या दो करोड़ इकतीस लाख उनचास हजार नौ सौ पच्चीस है। राज्य की कुल आबादी के करीब चौदह दशमलव छब्बीस प्रतिशत यादव हैं। चार दशमलव इक्कीस प्रतिशत की आबादी के साथ कुशवाहा जाति तीसरे नंबर पर है। ब्राह्मण तीन दशमलव छह पाँच और राजपूत तीन दशमलव चार पाँच करीब सात प्रतिशत हैं। राज्य में सबसे कम आबादी कायस्थों की है। कायस्थ कुल आबादी के मात्र शून्य दशमलव साठ प्रतिशत हैं। Bihar के सीएम Nitish Kumar जिस कुर्मी जाति से आते हैं उसकी भागीदारी कुल आबादी में महज दो दशमलव आठ सात प्रतिशत है। बात भूमिहारों की करें तो Bihar की आबादी में उनकी हिस्सेदारी दो दशमलव आठ छह प्रतिशत है। जाति आधारित जनगणना के आंकड़े जारी होने पर Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा, आज गांधी जयंती के शुभ अवसर पर Bihar में कराई गई जाति आधारित गणना के आंकड़े प्रकाशित कर दिए गए हैं। जाति आधारित गणना के कार्य में लगी हुई पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई। आरजेडी प्रमुख Lalu यादव ने लिखा है, आज गांधी जयंती पर इस ऐतिहासिक क्षण के हम सब साक्षी बने हैं। बीजेपी की अनेकों साजिशों, कानूनी अड़चनों और तमाम षड्यंत्र के बावजूद आज Bihar सरकार ने जाति आधारित सर्वे को रिलीज किया। यह आंकड़े वंचितों, उपेक्षितों और गरीबों के समुचित विकास और तरक्की के लिए समग्र योजना बनाने एवं हाशिए के समूहों को आबादी के अनुपात में प्रतिनिधित्व देने में देश के लिए नजीर पेश करेंगे। वहीं Rahul Gandhi ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए लिखा है, Bihar की जातिगत जनगणना से पता चला है कि वहां ओबीसी, एससी, एसटी चौरासी फीसदी है। केंद्र सरकार के नब्बे सचिवों में सिर्फ तीन ओबीसी हैं जो भारत का मात्र पाँच फीसदी बजट संभालते हैं। इसलिए भारत के जातिगत आंकड़े जानना जरूरी है। जितनी आबादी उतना हक, यह हमारा प्रण है। dblive ki report.